नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत है आप सभी के अपने यूट्यूब चैनल पर। रेलवे ग्रुप डी के छात्रों के लिए अभी अभी आरआरबी भर्ती बोर्ड ने एक नई नोटिस जारी कर दी है। Phase one, phase two, phase three के साथ साथ फोर और फाइव के छात्रों के लिए आज की वीडियो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण होने जा रही है, क्योंकि आप सभी के रिजल्ट और साथ ही साथ फाइनल आंसर के कट ऑफ पर सबसे बड़ी खुशखबरी आरआरबी भर्ती बोर्ड ने जारी कर दी। आज की वीडियो अंत तक देखिए और आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑन जरूर कर लें, ताकि आगे भी अपडेट आप सभी तक पहुँचाई जाती रहे। दोस्तों, रेलवे ग्रुप डी के छात्रों के लिए काफी बड़ी खुशखबरी आ चुकी है। आरआरबी भर्ती बोर्ड अब आप सभी का ग्रुप डी का रिजल्ट जारी करने जा रहा है। रेलवे ग्रुप डी के रिजल्ट पर लाइव अपडेट आपको बताते हैं। फेज एक दो तीन चार पाँच का आप सभी का फाइनल आंसर की अब इक्कीस नवंबर दो हज़ार बाईस तक ऑफिशियल साइट पर आ जाएगा और लेटेस्ट अपडेट आ रही है आने वाले एक से दो दिनों के भीतर भीतर आप सभी का रेलवे ग्रुप डी का जो रिजल्ट है वो भी जारी होने जा रहा है। जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख पा रहे होंगे, उम्मीदवारों का रिजल्ट जो है रेलवे ग्रुप डी का इसी सप्ताह आधिकारिक वेबसाइट पर जारी किया जाना है और ये काफ़ी बड़ी खुशखबरी है। आधिकारिक अपडेट आ चुकी है रेलवे ग्रुप डी के। रेलवे ग्रुप डी के हमारे जितने छात्र अपने रिजल्ट का वेट कर रहे थे उनके लिए सवा करोड़ उम्मीदवारों का खत्म होने वाला है इंतजार। आपको बताते हैं लेटेस्ट अपडेट आ रही है कि आप सभी का अब जो फिजिकल एग्जाम होगा अब ये जल्द से जल्द कंडक्ट कराया जाएगा, क्योंकि अभी हाल ही में नरेंद्र मोदी ने भी ढाई लाख जो वैकेंसियाँ हैं, ढाई लाख नए पदों का सृजन करेगी रेलवे। आपको बता दें ढाई लाख नए पदों की जो भर्ती का नोटिफिकेशन है अब दोस्तों इसका विज्ञापन जो है जारी किया जाएगा। लेटेस्ट अपडेट आ रही है कि जनवरी और फरवरी दो हज़ार तेईस में आप सभी लोगों की नई भर्तियों का आयोजन जो है शुरू कर दिया जाएगा और उससे पहले पहले पुरानी भर्ती लगभग कंप्लीट करा ली जाएगी। तो लेटेस्ट अपडेट आ चुकी है कि दिसंबर में आप सभी का फिजिकल डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन मेडिकल ये आप सभी का बीस दिसंबर दो हज़ार बाईस से शुरू होना है और ये आप लोगों का कंप्लीट हो जाएगा। और यहाँ पे आप लोगों को बता दें इस बार जितने भी हमारे छात्र हैं जो कट ऑफ काफ़ी ज़्यादा जाने की अनुमान लगाए जा रहे हैं, आपको बता दें, लेकिन ऐसा नहीं है, इस बार कट ऑफ हद से ज़्यादा गिरेगी और इसका जो मेन कारण होगा वो दोस्तों अटेंडेंस होगी, क्योंकि इस बार रेलवे ग्रुप डी परीक्षाओं में काफ़ी सारे छात्र एब्सेंट हुए हैं और साथ ही साथ पदों की संख्या अधिक होने के साथ अटेंडेंस काफ़ी ज़्यादा गिरने के कारण इस बार जनरल, ओ बी सी, एस सी और एस टी के छात्रों को घबराने की आवश्यकता नहीं है। कम नंबरों पर भी अब इनका सिलेक्शन संभव हो पाएगा। इस बार बात करें जनरल कैंडिडेटों का जो normalise cut off score expect किया जा रहा है साठ से लेकर सत्तर के बीच में एक्सपेक्ट किया जा रहा है। वहीं अगर हम ओ बी सी कैंडिडेटों की बात कर लें तो यहाँ पे पचपन प्लस पे भी एक सेफ स्कोर माना जा रहा है। एस सी कैंडिडेटों की बात कर लें तो यहाँ पे आप लोगों के पचास प्लस एक सेफ स्कोर माना जा रहा है। एस सी कैंडिडेटों के साथ एस टी कैंडिडेटों की बात कर लें तो पैंतालीस प्लस एक सेफ स्कोर माना जा रहा है। जनरल, ओ बी सी, एस सी और एस टी के छात्रों के लिए सबसे बड़ी खुशखबरी का अपडेट आता हुआ यहाँ पे आ रहा है। और यहाँ पे बता दें आप सभी की फाइनल आंसर की भी अब ऑफिशियल साइट पर आने वाले आ, एक दिनों के भीतर, एक से दो दिनों के भीतर official site R R B C D G dot G O V dot in पर जारी हो जाएगा। और ये काफ़ी बड़ी खुशखबरी आ रही है। आपको बता दें फिजिकल एग्जाम आप सभी के अगले महीने बीस दिसंबर दो हज़ार बाईस से लेटेस्ट मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार शुरू कर दिए जाएंगे। इस बार मेल कैंडिडेटों का काफ़ी ज़्यादा टफ फिजिकल होने वाला है, चाहे आप फिजिकल ले लें चाहे आप ले लें आप लोगों का मेडिकल। फिज फिजिकल के बाद आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, डी वी के बाद आपका मेडिकल होना है। तो यहाँ पे आप लोगों का दो प्रोसेस काफ़ी ज़्यादा एक टफ होने वाला है, एक तो फिजिकल, एक होता है मेडिकल। फिजिकल में आपको जहाँ एक हज़ार मीटर की दौड़ लगानी होगी और एक और दौड़ होगी सौ मीटर की, जिसमें आपको पैंतीस किलो बोझा के साथ दौड़ना पड़ेगा। तो काफ़ी ज़्यादा टफ होगा मेल कैंडिडेटों के लिए फिजिकल, तो इसकी तैयारी करते हैं।